Welcome to amazing learning hub channel. आज हम डिस्कस करेंगे धर्मांतरण। धर्मांतरण क्या है, पहले हम संविधान के अनुसार समझेंगे। संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 25 25 अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है। इसके तहत भारत में प्रत्येक व्यक्ति को किसी भी धर्म को मानने की स्वतंत्रता है तथा उसका प्रचार कर सकता है। लेकिन ये धारा भारतीय नागरिकों के अलावा भारत में रहने वाले विदेशियों पर भी लागू होते हैं जो भारत के नागरिक नहीं हैं। अनुच्छेद 25 के तहत भारतीय संविधान धर्म को मानने, प्रचार करने और अभ्यास करने की स्वतंत्रता की गारंटी देता है तथा सभी धर्म के लोगों को अपने धर्म के मामलों का प्रबंधन करने की अनुमति देता है। हालाँकि ये सार्वजनिक व्यवस्था, नैतिकता और स्वास्थ्य के अधीन है। कोई भी व्यक्ति अपने धार्मिक विश्वासों को जबरन लागू नहीं कर करेगा और इस प्रकार व्यक्ति को इच्छा के विरुद्ध किसी भी धर्म का पालन करने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। लेकिन आज के समय में धर्म को लागू करने के लिए कपट धर्मांतरण चल रहा है। कपटपूर्ण विवाह हाल ही के दिनों में आपने भी पढ़े होंगे, कई उदाहरण सामने आए हैं जिसमें लोग अपने धर्म को छिपाकर या गलत तरीके से दूसरे धर्म के व्यक्तियों के साथ शादी करते हैं तथा शादी के बाद ऐसे व्यक्ति को अपने धर्म में परिवर्तित करने के लिए मजबूर करते हैं। धार्मिक रूपांतरण को प्रतिबंधित या विनियमित करने वाला कोई केंद्रीय कानून नहीं है, लेकिन इस वक्त कई राज्यों ने धार्मिक स्वतंत्रता को बाधित करने वाले इस आचरण के विरुद्ध कई कानून बना रखे हैं। जैसे कि उदाहरण के स्वरूप आप उत्तराखंड में देख सकते हैं, यूपी में धर्मांतरण के विरुद्ध कानून है, मध्य प्रदेश में भी कानून बना हुआ है। अपने लाभ के लिए किए जाने वाले धर्मांतरण या पुनर्सभ्यता पुनर्बद्धता एक पाखंड है जो कभी-कभी अपेक्षाकृत मामूली कारणों से किया जाता है, जैसे किसी अभिभावक द्वारा अपने बच्चे को धर्म धर्मांतरण करवाना ताकि वह किसी विशिष्ट धर्म से जुड़े किसी अच्छे विद्यालय में एडमिशन मिल सके अथवा किसी व्यक्ति द्वारा इसलिए धर्मांतरण किया जाना ताकि वह उस सामाजिक वर्ग में शामिल हो सके जिसमें शामिल होने की वह इच्छा रखता है। बाकी कुछ लोग विवाह करके भी दूसरे व्यक्ति को अपने धर्म में बदलने की कोशिश करते हैं तथा उन पर दबाव डालते हैं। Thank you.